दोस्तों स्वागत है सभी का exams with MS YouTube channel पर। और आज के इस वीडियो में हम दोस्तों लाए हैं आपके लिए 2020 यानी कि 2020 में जो पूछा गया था सामाजिक विज्ञान का प्रश्न पत्र, और ये प्रश्न पत्र आपके लिए मॉडल पेपर का काम करेगा फॉर बोर्ड एग्जामिनेशन 2021। 2021 की जो बोर्ड परीक्षाएं होंगी उन परीक्षाओं में सामाजिक विज्ञान क्लास 10th का ये पेपर आपके लिए एक मॉडल पेपर की तरह काम करेगा। दोस्तों देखेंगे हम कि किस प्रकार के प्रश्न आए थे, क्या क्या प्रश्न आए थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सामाजिक विज्ञान का 2020 का प्रश्न है, 70 नंबर का प्रश्न पत्र होगा आपका क्लास 10th में और 3 घंटे 15 मिनट इसके लिए आपको मिलेंगे। अब यहाँ पे निर्देश दिए गए हैं दोस्तों, निर्देश हमें सबको पता होते हैं कि क्या निर्देश दिए जाते हैं, तो निर्देश हम यहाँ पर आराम के साथ पढ़ सकते हैं। सभी निर्देश यहाँ पर दिए गए हुए हैं, जितने भी सेक्शन हैं उनके सामने, जितने भी प्रश्न हैं उनके सामने उनके अंक लिखे हुए होते हैं। का खा में दोनों में मानचित्र का कार्य दिया हुआ है। अब मानचित्र आपको सही से कॉपी में लगाना होता है, यहाँ पे ये निर्देश दिया हुआ है। दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए मानचित्र कार्य के स्थान पर का और खा में दोनों में अलग अलग आपको प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं केवल। तो सबसे पहले यहाँ पर सेक्शन का यानी कि सेक्शन ए स्टार्ट होता है। यहाँ पर ये स्टार्ट होता है दोस्तों बहुविकल्पीय प्रश्न। तो पहला बहुविकल्पी प्रश्न है, महात्मा गांधी अफ्रीका से कब वापस आए थे? तो दोस्तों ये आपको सभी प्रश्न सॉल्व करने होंगे। यहाँ पर हम आपको पेपर से अवगत कराएंगे। अगर आप कमेंट करेंगे, हमसे पूछेंगे कि आपको इसका सॉल्यूशन भी चाहिए तो इस पूरे पेपर का सॉल्यूशन भी हम आपको उपलब्ध कराएंगे। दूसरा प्रश्न है दोस्तों, संघात्मक शासन प्रणाली में अधिकारों का विभाजन होता है। यहाँ पर 4 उत्तर दिए हुए हैं, यहाँ पर आपको सही विकल्प का चयन करना है। फिर आपका आता है औद्योगिक क्रांति किस देश से प्रारंभ हुई थी? चौथा प्रश्न है, नेपोलियन का संबंध किस देश से था? पांचवा प्रश्न है आपका, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहां पर स्थित है? सविनय अवज्ञा आंदोलन कब चलाया गया था? दोस्तों ये 6 बहुविकल्पीय प्रश्न खंड का में पूछे गए हैं और सभी एक एक अंक के हैं। तो यहाँ पर बहुविकल्पीय प्रश्नों पर आपको ध्यान देना चाहिए, इससे आपके 6 अंक पक्के हो सकते हैं। अब अति लघु उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट हो जाते हैं खंड का के। तो सबसे पहला प्रश्न है, और ये प्रश्न दोस्तों 2 नंबर का होगा। सबसे पहला प्रश्न है, भारतीय निर्वाचन व्यवस्था के 2 दोष लिखिए। आपको भारतीय निर्वाचन व्यवस्था के 2 दोष लिखने हैं। भारत के 2 पड़ोसी देशों के नाम बताइए। पाकिस्तान हो गया, नेपाल हो गया, चीन हो गया, ढेर सारे पड़ोसी देश हैं, आपको 2 देशों के नाम लिख देने हैं। फ्रांस की क्रांति के 2 परिणाम बताइए। फिर आपके दोस्तों 3-3 नंबर के प्रश्न स्टार्ट होंगे। ये सभी प्रश्न इस प्रकार के प्रश्न हैं कि बार बार रिपीट भी होते हैं। इस प्रकार के प्रश्न बार बार परीक्षाओं में देखे गए हैं।
मुद्रण क्रांति क्या है, इसका फ्रांस की क्रांति पर क्या प्रभाव पड़ा? 3 नंबर का प्रश्न है। मुद्रण क्रांति क्या है, इसका फ्रांस की क्रांति पर क्या प्रभाव पड़ा? अथवा आप ये वाला प्रश्न भी कर सकते हैं, 19वीं सदी में प्रकाशन के विभिन्न रूप क्या थे, किन्हीं 3 रूपों का उल्लेख कीजिए। अगला प्रश्न है हमारा 3 अंक के लिए कि भारतीय लोकतंत्र की 3 विशेषताएं बताइए। 3 नंबर का प्रश्न होगा। अथवा आप ये वाला भी प्रश्न कर सकते हैं, अपने प्रदेश के 2 क्षेत्रीय दलों का उल्लेख कीजिए। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न यानी कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आते हैं, उसमें कौन से प्रश्न पूछे गए हैं दोस्तों, ये 6-6 नंबर के प्रश्न हैं। पहला प्रश्न है, भारतीय लोकतंत्र की सफलता के लिए किन्हीं 4 आवश्यक दशाओं का वर्णन कीजिए। दोस्तों ये हमारे जो 4 कारण आप देंगे ये 1.5-1.5 नंबर के होंगे, तो इस तरह से आपके 6 नंबर पूरे होते हैं। अथवा आप ये वाला भी प्रश्न कर सकते हैं, भारतीय लोकतंत्र के समक्ष क्या चुनौतियां हैं, किन्हीं 3 का वर्णन कीजिए। भारतीय लोकतंत्र के समक्ष क्या चुनौतियां हैं, किन्हीं 3 का वर्णन कीजिए। अगला प्रश्न है दोस्तों, महात्मा गांधी के सत्याग्रह पर एक निबंध लिखिए। आप या तो ये वाला प्रश्न कर सकते हैं अथवा आप ये वाला भी प्रश्न कर सकते हैं, भारत में औद्योगिक विकास की विशेषताएं क्या हैं, किन्हीं 4 का उल्लेख कीजिए। अब सेक्शन ए के मानचित्र संबंधी प्रश्न स्टार्ट होंगे और मानचित्र में कौन कौन से प्रश्न हैं देख सकते हैं आप। यहाँ पर आपको एक मैप दिया जाएगा और मैप में आपको इन स्थानों को अंकित करना होगा। सबसे पहला प्रश्न है मानचित्र का, वह स्थान जहां कांग्रेस का सितंबर 1920 में अधिवेशन हुआ, 1 नंबर का प्रश्न है। दूसरा आपको स्थान अंकित करना है, वह स्थान जहां जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। थर्ड क्वेश्चन है कि वह स्थान जहां 1929 में कांग्रेस का अधिवेशन हुआ। चौथा क्वेश्चन है, वह स्थान जहां सूती मिल श्रमिकों का सत्याग्रह हुआ। वह स्थान जहां 1927 में कांग्रेस अधिवेशन हुआ। दोस्तों ये सभी ऐतिहासिक प्रश्न है और आपको उन स्थानों को अंकित करना होगा दिए गए मानचित्र में और फिर वो मानचित्र आपको अपनी कॉपी में लगा देना होगा। नेक्स्ट हमारा जो बताया गया था कि दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए मानचित्र कार्य नहीं करना होगा, उन्हें कुछ प्रश्नों के उत्तर देने होंगे और वो प्रश्न यहाँ पर इस प्रकार हैं। जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ हुआ, 1929 में कांग्रेस अधिवेशन कहाँ हुआ था, या बस आपको इसका उत्तर दे देना है, आपको मानचित्र कार्य नहीं करना होगा। 1927 में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ और सितंबर 1920 में कांग्रेस का अधिवेशन कहाँ हुआ था।
अब दोस्तों सेक्शन खा यानी कि खंड खा सेक्शन बी स्टार्ट हो जाता है। बहुविकल्पी प्रश्न, ये भूगोल वाला पार्ट है। भूमि एक डैश संसाधन है, क्या है? भूमि कैसा संसाधन है? प्राकृतिक है कि मानव निर्मित है, सौर ऊर्जा से निर्मित है या उपरोक्त में से कोई नहीं? सही विकल्प आपको चुनना है। निम्नलिखित में से एक मिट्टी का प्रकार नहीं है। कौन सी एक मिट्टी का प्रकार नहीं है? तो सीमेंट मिट्टी नहीं होती है, बाकी काली मिट्टी होती है, पीली मिट्टी होती है और लेटराइट मिट्टी भी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, भूदान आंदोलन किसके द्वारा आरंभ किया गया? महात्मा गांधी के या जवाहरलाल नेहरू के या विनोबा भावे या इंदिरा गांधी। सर्वप्रथम विश्व व्यापार संगठन WTO world trade organisation किसके द्वारा शुरू हुआ? विकसित देश या विकासशील देश या अल्प विकसित देश या निर्धन देश। अगला प्रश्न है दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सी रबी की फसल है? धान है या गेहूं है या काला चना या कपास। मुंबई हाई प्रसिद्ध है किस चीज के लिए? मुंबई हाई प्रसिद्ध है तेल शोधक कारखानों के लिए, फिल्म सिटी के लिए, गेटवे ऑफ इंडिया के लिए या इनमें से कोई नहीं। अब यहाँ पर दो दो नंबर के प्रश्न स्टार्ट हो जाते हैं। दो दो नंबर के प्रश्न बहुत ही सरल हैं भूगोल वाले सेक्शन में। पहला प्रश्न है कि मृदा अपरदन क्या है? दोस्तों मृदा का कटाव ही मृदा अपरदन कहलाता है, आपने पढ़ा होगा इसको। 2 नंबर का ये प्रश्न है। दूसरा प्रश्न है, ग्रामीण क्षेत्रों में साख की मांग क्यों होती है? 2 नंबर। उदारीकरण क्या है? 2 नंबर। दोस्तों एनसीईआरटी बुक से ये क्वेश्चन लग रहे हैं कि एनसीईआरटी क्वेश्चन एनसीईआरटी बुक से ही पूछेगी, क्योंकि इस तरह के उसमें ढेर सारे क्वेश्चन होते हैं जो कि आपको प्रैक्टिस करने चाहिए। लघु उत्तरीय प्रश्न स्टार्ट होते हैं। रोजगार के संगठित क्षेत्र को परिभाषित कीजिए कि रोजगार के संगठित क्षेत्र कौन से हैं। दोस्तों दो प्रकार के क्षेत्र होते हैं, एक होते हैं संगठित क्षेत्र और एक होते हैं असंगठित क्षेत्र। अथवा आप ये प्रश्न भी कर सकते हैं, धान की खेती के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों का वर्णन करें। धान की खेती के लिए उपयुक्त भौगोलिक परिस्थितियों को आपको बताना है कि नमी कितनी होनी चाहिए, तापमान कितना होना चाहिए, वायु कैसी होनी चाहिए, आर्द्रता कैसी होनी चाहिए। ये हो गई उसके लिए भौगोलिक परिस्थितियां। अगला प्रश्न है हमारा 3 नंबर के लिए, भारतीय कृषि की कोई 3 विशेषताएं लिखिए अथवा चिपको आंदोलन क्या है, ये आपको प्रश्न करना। फिर आपको 6 नंबर के प्रश्न आ जाते हैं, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। ये कौन से हैं? मुद्रा वस्तु विभाजन की समस्या को किस तरह सुलझाती है, उदाहरण देकर समझाइए। मुद्रा वस्तु विभाजन की समस्या को किस तरह सुलझाती है, उदाहरण देकर समझाइए। अथवा विदेशी, आप ये वाला प्रश्न भी कर सकते हैं, विदेशी व्यापार से आप क्या समझते हैं, इसके लाभों का वर्णन कीजिए। विदेशी व्यापार से आप क्या समझते हैं, इसके क्या लाभ हैं, उनको आपको बताना है। इन दो प्रश्नों में से किसी एक प्रश्न को आप कर सकते हैं। अगला प्रश्न है आपका 6 मार्क्स के लिए, 6 नंबर के लिए, देश के आर्थिक विकास में सार्वजनिक क्षेत्रों के योगदान पर एक टिप्पणी लिखिए। यहाँ पर टिप्पणी दोस्तों आपको कम से कम 2 या 3 पेज की लिखनी पड़ेगी क्योंकि ये प्रश्न 6 नंबर का है। अथवा या तो आप ये वाला प्रश्न करें या फिर आप ये कर सकते हैं, भारत में उपभोक्ता आंदोलन का आरंभ करने के लिए उत्तरदायी कारणों की व्याख्या कीजिए। भारत में उपभोक्ता आंदोलन को प्रारंभ करने के लिए उत्तरदायी कारणों की व्याख्या कीजिए। अब मानचित्र कार्य आ जाता है, फिर से आपको एक दूसरे सेक्शन के लिए मानचित्र दिया जाएगा और आपको ये स्थान अंकित करने होंगे। कलपक्कम परमाणु ऊर्जा केंद्र, आप इस चिन्ह द्वारा जहां पर आपको लगता हो कि यहाँ पर कलपक्कम परमाणु ऊर्जा केंद्र है तो वहां पर आप ये वाला चिन्ह बनाएंगे। फिर मुंबई बंदरगाह, इस वाले चिन्ह से आप प्रदर्शित कीजिए जो आपको मैप दिया जाए, जो मानचित्र दिया जाए। पर्वतीय मिट्टी का क्षेत्र आप इस चिन्ह के द्वारा प्रदर्शित करेंगे। लौह अयस्क का क्षेत्र आप इस चिन्ह के द्वारा प्रदर्शित कर दीजिए। फिर आता है सेंट्रल रेलवे का मुख्यालय, आप इस स्टार वाले चिन्ह से आप बताएंगे कि कहाँ पर है। फिर दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए यहाँ पर प्रश्न दिए हुए हैं। प्रश्न है दोस्तों, नरौरा परमाणु केंद्र किस राज्यों में स्थित है? दूसरा प्रश्न है, ये प्रश्न दोस्तों अगर आप मानचित्र वाले कर रहे हैं, ये प्रश्न केवल दृष्टिबाधित विद्यार्थियों के लिए ही हैं, ये सभी को नहीं करने हैं और सभी को मानचित्र वाले प्रश्न करने हैं। ये पहले से पता होगा कि किस, ये बताया जाएगा कि किसको है, या किसी को अगर दृष्टिबाधिता की समस्या है तो वो ये प्रश्न करेंगे, अन्यथा आप मानचित्र वाला प्रश्न करेंगे, आप ये प्रश्न नहीं करेंगे। शेर शाह सूरी द्वारा बनाई गई सड़क का नाम लिखिए। दोस्तों जीटी रोड है, ग्रांड ट्रंक रोड। उत्तर रेलवे का मुख्यालय का नाम लिखिए। और लास्ट प्रश्न है दृष्टिबाधित परीक्षार्थियों के लिए, सरदार सरोवर बांध किस नदी पर निर्मित है? तो दोस्तों यहाँ पर पेपर खत्म हो जाता है, एंड हो गया इस पेपर का। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो exams with ms को सब्सक्राइब कीजिए इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए। यहाँ पर आपको model paper, question paper, previous year के क्वेश्चन पेपर और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन और इसके सॉल्यूशन भी आपको प्राप्त होते रहेंगे लगातार। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। exams with ms को सब्सक्राइब कीजिए इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियोस के लिए।